स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो में। तो फिलहाल हम देख सकते हैं Haryana Roadways Kalka sub depot की टाटा कंपनी की नई बस को। नई बस मिलने के तुरंत बाद कालका सब डिपो ने इस बस को जम्मू कटरा वाले रूट पर लगा दिया है। बसों की कमी के चलते ये रूट कालका सब डिपो ने बंद कर दिया था, लेकिन अब फिर से Haryana Roadways में नई बस आ चुकी हैं और अब फिर से कालका सब डिपो ने अपने कटरा वाले रूट को फिर से शुरू कर दिया गया है। इस वीडियो में हम आपको इस बस की टाइमिंग भी बताएंगे। Kalka chandigarh सेक्टर तिरतालीस Katra. कालका बस स्टैंड से चलकर पिंजौर, खरड़, रोपड़, बलाचौर, गढ़शंकर, होशियारपुर, दसूहा, मुकेरिया, पठानकोट, लखनपुर, जम्मू के रास्ते ये बस कटरा को जाएगी। Haryana Roadways कालका सब डिपो की ये बस है माता श्री वैष्णो देवी एक्सप्रेस बस। बस की टाइमिंग की बात की जाए तो कालका बस स्टैंड से Haryana Roadways की इस बस का समय होगा शाम को पाँच बजे। इसके बाद ये बस चंडीगढ़ सेक्टर तिरतालीस पहुंचेगी। चंडीगढ़ सेक्टर तिरतालीस से Haryana Roadways की इस बस का समय होगा रात को सात बजे। होशियारपुर से इस बस का समय होगा रात को दस बजे और ये बस कटरा पहुंचेगी सुबह दो बजकर तीस मिनट पर। वहीं अगर इस बस की वापसी की बात की जाए तो वापसी में कटरा से इस बस का समय होगा दोपहर को दो बजकर तीस मिनट पर। इसके बाद जम्मू से Haryana Roadways की इस बस का समय होगा शाम को चार बजे। पठानकोट से वापसी में Haryana Roadways की इस बस का समय होगा रात को सात बजकर तीस मिनट पर और ये बस आपको चंडीगढ़ वापसी में लगभग रात को ग्यारह बजकर तीस मिनट तक पहुंचा देगी। इस रूट पर बहुत सारे लोगों की डिमांड थी, इसी कारण Haryana Roadways कालका सब डिपो ने इस रूट पर ये बस लगाई है। तो भाई टाइमिंग मैंने इस बस की आपको बता दी है। इस बस के पायलट हैं रोहतास कश्यप भाई। और बस को आप देख सकते हैं कैसे सजाई गई है फूलों से। फूलों की माला कितनी सारी बसों के चारों ओर लगाई गई हैं। वैसे ये बस Haryana Roadways की नई टाटा कंपनी की बस है और हम देख सकते हैं कि इस बस की लंबाई Haryana Roadways की अशोक लीलैंड वाली बसों की लंबाई के कंपैरिजन में थोड़ी कम है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। इसी के साथ ही वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।